नमस्कार गार्डिन प्लेजर चैनल पर आपका स्वागत है यह पेस्टी साइड मैंने अपने घर पर ही तयार किया है लीफ माइनर कंट्रोल के लिए इससे बनाने और प्रियोग करने से पहले बात करते हैं कि लीफ माइनर से पौधों को क्या नुकसान होता है यह एक प्रकार aún में दो परतों के बीच में मैसो फिल टेसूस पाय जाते हैं और मैसो फिल को स्काव में बड़ी संख्या में क्लौरो प्लास्ट होते हैं जो सूर्य के प्रकाश को अवसोशित करते हैं। ग्लोरोप्लास्ट का मुख कारे होता है प्रकास संसलेशन और स्टार्ज को इघटा करना जो की पौधों के लिए बहुत ही आवश्यक होता है ये जो लारवा हैं ये पत्तियों के अंदर प्रिवेस करके मैसो भी उधकों को खाते हैं जिससे प्रकास संसलेशन की छमता कम होने पर फूल और फल गिरने लगते हैं विसे इस रूप से जो सौप्ट पत्तियों वाले पौदे होते हैं जैसे टमाटर, वैगन, मिर्च, सेम, मटर, सोया, वीन ऐसे भहुत से फ्लॉबरिंग प्लांट, गुलदावदी, जीनिया, आदी इनको ज़्याधा नुकसान पहुचाते हैं ये ये लारवा काफी संख्या म होते हैं और बड़ी ही तेजी से फैलते हैं खासकर वसंत इसीजन में ज्यादा फैलता है तो इनकी रोगथाम के लिए शुरू में जब कम पत्तियां में ही ये दिखाई पड़े तो इन इंफेक्टिट पत्तियों को निकाल कर नश्ट कर देंगे ताकि जो नई लेप से बन इसके बाद इसको छान कर 500 ml इसमें पानी मिलाएंगे और सारे पत्तों पर अच्छे तरह से स्प्रे करेंगे तीन से चार दिन में इसको रिपीट करते रहें पांच्छे वार प्रियोग करने के बाद ये खतम हो जाएंगे वैसे लॉंका तेल ओनलाइन या मार्केट से भी देख सकते हैं तेल को 5 ml पानी में 3 ml ही मिलाना है अगर आप लॉंका तेल यूज करना चाहें तो इसकी लिंक मैंने वेडियो में देख सकते हैं दूसरा तरीका आप नीम आयल का स्प्रेवी कर सकते हैं 5 ml नीम आयल 2 ml डिस बास एक लीटर पानी में मिलाकर पत्तियों को अच 3-4 पत्तियों में ही था तब मैंने ज्यादा ध्यान नहीं दिया इस पर और कितनी जल्दी यह पूरी प्लांट पर फैल गया और अब मैं इसकी ज्यादा इंप्यक्टिर लिप्स है उन सब निकाल दे रही हूं इनको नहीं निकालेंगे तो यह जो नई पत्तिया निकलने व हुए हैं इसके पास ही रखी हुए थी तो इसमें भी एक दो पत्तियों में आने लगा है बागवानी करते हुए आप अपने ब्लांट्स को चैक करते रहें और किसी पेश्ट का अटेक नहों पाए इसके लिए 10-15 दिन में नहीं मौल का इस्प्री करते रहें मिलते हैं हमारे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को थेंक यू